Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. करते हैं इंटीग्रेशन के कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। लीजिए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है। इंटीग्रेशन का क्वेश्चन नंबर वन हम आपको दे रहे हैं एक्सरसाइज 7.4 से। क्वेश्चन नंबर है आपका 18, 7.4 का 18 क्वेश्चन।
Eighteen
लिखिए integration I is equal to five x minus two divided by
minus two three x square plus two x plus one.
three x square plus two x plus one. देखिए गलतियों के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए एक एक स्टेप बहुत अच्छे से वॉच कीजिएगा और रखिएगा। तो दो मेथड है इसके, एक तो पी एक्स प्लस क्यू वाला है, जो ऐसा मौसम आया है ट्रिक, वो भी हम बताएँगे आपको। ओके, तो पहले सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि इसके फॉर्मेट इस टाइप के क्वेश्चन में कैसे कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं इस टाइप के फॉर्मेट्स में। तो इसके जो फॉर्मेट पॉसिबल हो सकते हैं आपके लिए वो कौन कौन से हो सकते हैं। देखिए पहचानिए क्वेश्चन को। ऊपर का जो टर्म दिख रहा है आपको कैसा दिख रहा है, वन पावर का। ऊपर का टर्म लीनियर है, लीनियर मतलब रैखिक, और नीचे का टर्म क्या है, डबल पावर का है। तो जो आपके पास इसके फॉर्म बन सकते हैं क्वेश्चंस के, वो या तो इस फॉर्म में आ सकता है, ऊपर का power a x plus b upon, ऊपर वाले को एक काम करो, आप ए एक्स प्लस बी मत मानो, आप ऊपर वाले को पी एक्स प्लस क्यू मान लो, नहीं तो दोनों एक जैसे हो जाएँगे तो आप कंफ्यूज जाओगे। और नीचे हो जाएगा a x square plus b x plus c और डी एक्स। दूसरा हो सकता है या तो नीचे वाला टर्म जो रहेगा रूट में रहेगा, a x square plus b x plus c, और इधर पे कितना आ जाएगा p x plus q d x, और यहाँ पे कितना हो जाएगा पी एक्स प्लस क्यू और under root a x square plus b x plus c. बस ये तीन इसके पॉसिबल फॉर्मेट हैं। इन तीनों फॉर्मेट में एक ही तरीके से आपको काम करना है। अब पहला मैं तरीका बताता हूँ विदाउट इसका फॉर्मेट यूज़ करे हुए डायरेक्टली आपको कैसे करना है दिमाग लगा करके, और दूसरा मैं इसके यूज़ से भी बताऊंगा। आइए देखते हैं कैसे करते हैं। तो आपको क्या करना है मेनली कि जो नीचे बैठा हुआ है टर्म क्वाड्रेटिक वाला, क्वाड्रेटिक वाले का ऊपर डिफरेंशिएशन आपको दिखाना है। तो आप देखो नीचे कौन बैठा है, three x square plus two x plus one. तो three x square plus two x plus one का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सिक्स एक्स प्लस टू।
Yes sir.
तो ऊपर सिक्स एक्स प्लस टू बनाने की जुगाड़ करो। तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको फाइव कॉमन लेना पड़ेगा और ये बच जाएगा कितना, x minus two upon five, और नीचे तो वही का वही है, x three x square plus two x plus कितना वन और डी एक्स। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
अब देखिए फाइव है, आपको क्या चाहिए, पहला टर्म सिक्स एक्स चाहिए ना, तो सिक्स का नीचे डिवाइड करो और सिक्स का पूरे में क्या कर दो मल्टीप्लाई, तो ये हो गया सिक्स एक्स माइनस, बोलो सिक्स का पूरे में क्या कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व अपॉन फाइव, सही है ना सब कुछ।
Yes sir.
और नीचे इसको three x square plus two x plus कितना वन।
Plus
अब ध्यान से देखो आपके पास थ्री एक्स स्क्वायर का तो सिक्स एक्स हो चुका है, प्लस टू एक्स का कितना होता है प्लस टू, तो प्लस टू बनाने के लिए यहाँ पे प्लस टू ऐड कर दो और प्लस टू माइनस कर दो।
plus two minus
अब सिक्स एक्स प्लस टू को साथ में ले लो, बाकी जो बच गया उसको किनारे जान दो। तो I is equal to five by six, six x plus two को आपने साथ में ले लिया, डन।
और देखो minus twelve upon five minus two, तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व अपॉन फाइव और माइनस का कितना?
Two ten
टू, फाइव टू जा कितना हो गया? टेन, तो माइनस का ट्वेल्व और माइनस का टेन अपॉन कितना?
five
फाइव, मतलब minus twenty two upon five.
five
तो यहाँ पर आपके पास कितना आ चुका है? Minus twenty two upon five.
five
अब एक काम करो, ये जो डिनोमिनेटर है वो दोनों में बांट दो, इसको भी दे दो और इसको भी दे दो, तो ये बन जाएगा कितना?
इसको भी दे दो।
Three x square plus two x plus one, और ये भी बन जाएगा कितना? Three x square plus two x plus one, और यहाँ पे डी एक्स लगा दो।
One
अब चलो इसको हम आगे सॉल्व करते हैं, क्योंकि फाइव अपॉन सिक्स दोनों के लिए ही मल्टीप्लायर में है, तो उसको हमको दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हम फाइव अपॉन सिक्स को <clears throat> दोनों को दे देते हैं। चलिए तो कैसे करेंगे देखिए, so I is equal to five upon six, integration में ऊपर कितना है सिक्स एक्स प्लस टू, नीचे कितना है three x square plus two x plus कितना वन, और यहाँ पर कितना हो गया डी एक्स।
D nine
डन। और अब देखो यहाँ से ये माइनस बाहर आया, फाइव अपॉन सिक्स बाहर आया, आ गया, into twenty two upon five भी बाहर कर लो, क्योंकि सबके सब कांस्टेंट ही तो हैं।
yes sir yes sir
पाँच से पाँच क्या हो गया कैंसिल, दो से तीन बार और दो से क्या ग्यारह बार, इलेवन अपॉन थ्री बच गया बाहर।
can ग्यारह
और कौन बच जाएगा यहाँ पे डी एक्स तो है, यहाँ पे बचेगा one upon three x square plus two x plus कितना वन का डी एक्स।
x plus one D x
क्लियर है। अब देखो ये क्या है, नीचे दुकान ऊपर पकवान, समझ गए ना, इसको टी ले लोगे तो ये डी टी बन जाएगा। तो डायरेक्टली मैं इसका फाइव बाई सिक्स लॉग की फॉर्म में आंसर लिख दूँ, तो five by six log mod three x square plus two x plus one, ये वाला पार्ट हो गया, minus eleven upon three.
yes yes sir one three
इसको किससे सॉल्व करोगे, कंप्लीटिंग द स्क्वायर से। किससे सॉल्व करोगे, कंप्लीटिंग द स्क्वायर.
completing
तो वन अपॉन थ्री सबसे पहले क्या ले लो, कॉमन ले लो, तो ये कितना बन गया one up x square plus two upon three x plus कितना वन अपॉन थ्री, ठीक है ना।
yes sir three x three
I is equal to five by six log of, ये वाला पार्ट तो खैर सॉल्व हो ही चुका है, three x square plus two x plus one. देखो थ्री ये हो गया माइनस का इलेवन अपॉन कितना नाइन, ओके। अब देखो वन अपॉन ये जो अपने पास है ये क्या है, x square plus two into x into one upon, मतलब हमें यहाँ पे किसका स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा, वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, जो कि होता है वन अपॉन नाइन, और plus one upon three minus one upon nine.
three one upon three nine yes sir
अब आप इसको सॉल्व कर ले जाएंगे, ये कंप्लीटिंग द स्क्वायर बन जाएगा, है ना, ये बन जाएगा x plus one by three का होल स्क्वायर।
whole square
तो इस तरीके से आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है ना। इसके बाद आपका पुराना मेथड लगेगा।
yes sir yes sir
डन। चलिए इसका दूसरा मेथड देख लीजिए जो पी एक्स प्लस क्यू वाला है, उस पर भी बात कर लेते हैं। <clears throat> तो फिर से इसी क्वेश्चन को लिखते हैं, I is equal to ऊपर कितना है फाइव एक्स माइनस टू नहीं प्लस टू है, five x plus two minus two है, अच्छा अच्छा
five x minus two minus two sir yes sir
ओके तो ऊपर हमारे पास फाइव एक्स माइनस टू है, नीचे कितना है?
Three x square plus two x plus one.
Three x square plus two x plus one, ये है।
One.
तो अब इसको देखिए P x plus Q method से कैसे करते हैं। मैंने बताया था ऐसा मौसम आया है कि जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर तुम जो हो क्या दिखाई दे रहे हो, डिफरेंशिएशन दिखाई दे रहे हो किसके, डिनोमिनेटर के, हर के। Three x square plus two x plus one. अब डायरेक्ट तो दिखाई नहीं देगा, तो क्या लेंगे हम, कुछ कोफिशिएंट लेंगे, एम लेंगे और एन लेंगे। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो five x plus two equal to m times, ये देखिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस कितना टू और प्लस कितना हो गया ये एन।
N.
इसको सॉल्व कर दीजिए तो ये कितना हो गया six m x plus two m plus n.
M x M x two m plus n.
अब कंपेयर कर दीजिए फाइव एक्स प्लस टू से, ओके, तो फाइव इक्वल टू कितना हो गया सिक्स एम, तो एम इक्वल टू कितना हो गया बेटा five upon six. Clear, clear ना।
Yes sir. Yes sir.
और देखिए two m plus n equal to किसके इक्वल है, टू के इक्वल है, तो two into M, okay,
Sir minus two है यहाँ पर।
यहाँ पे माइनस है, ये देखिए माइनस है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो इक्वल आएगा कितने के इक्वल आएगा, माइनस टू के, किससे के इक्वल आएगा, minus two.
Minus
Two m plus n equal to minus two, तो यहाँ पे n equals to minus two और टू इंटू एम, माइनस का टू इंटू एम, एम कितना आया है बोलिए फाइव बाई सिक्स, क्लियर है ना।
five by yes sir.
तो दो से कितने बार कट गया, तीन बार।
तीन बार।
अब तीन का मल्टीप्लाई दो के साथ कितना होगा, माइनस छः और माइनस का पाँच अपॉन कितना थ्री, तो कितना आ गया माइनस इलेवन बाई थ्री।
पाँच
और जब अपन ने सॉल्व किया तो ध्यान से देखिए, तब भी जो आपके कोफिशिएंट आए थे यही आए थे, है ना। एक बन गया था देखिए फाइव बाई सिक्स, तो पहला यहाँ पर जो हमारा बन रहा है वो कितना बन रहा है, फाइव बाई सिक्स बन रहा है, बन रहा है ना।
five by yes sir.
और दूसरा जो कोफिशिएंट आपके पास आया था माइनस इलेवन बाई थ्री, तो देखिए सॉल्व करने के बाद थोड़ी देर के बाद यहाँ पे देखिए माइनस इलेवन बाई थ्री आ गया था, आ गया था ना।
Yes sir.
तो कहीं ना कहीं आपके पास वो आ जाएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अब इसके बाद आप यहाँ पे फाइव एक्स माइनस टू को लिखिए, तो इंटीग्रेशन जो बनेगा आपका वो क्या बनेगा, नीचे तो ये रहने दो, three x square plus two x plus कितना वन। अब फाइव एक्स माइनस टू को आप कितना लिख सकते हो, ये लिख सकते हो ना, एम, एम कितना आया भाई साहब फाइव बाई सिक्स, एम कितना आया है into d by d x of two x square plus x plus one कितना होगा six x plus two, six x plus two और प्लस एन, एन की वैल्यू कितनी आई है माइनस इलेवन बाई थ्री।
Yes sir. Five by six. Six x plus two. Two. Minus three.
अब आप कुछ नहीं करना, आपको बांट लेना है इसको, क्या कर लेना है, बांट लेना है, ब्रेक कर दीजिए इसको।
बारह।
आइए ब्रेक करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन इक्वल टू, सबसे पहले इसको ब्रेक ब्रेक कर दो, तो फाइव बाई सिक्स को बाहर ले लो, कोफिशिएंट है, अंदर केवल क्या बचेगा six x plus two upon में three x square plus two x plus कितना वन, डन।
Yes sir. Yes sir.
और इसको फिर ब्रेक कर दो तो माइनस इलेवन अपॉन थ्री, बोलो यस और नो, और क्या बचेगा d x upon
Yes sir.
Upon three x square plus two x plus one.
Three x square plus two x plus one.
Done.
Yes yes sir.
अब तो कर लेंगे ना। चलिए तो इसके क्वेश्चन करिए। <clears throat> देखिए इसके यदि सेकेंड पार्ट को आगे बढ़ाते हैं तो किस तरीके से करेंगे। I is equal to five by six log of three x square plus two x plus कितना था यहाँ पे,
Three x plus one sir.
three x square plus two x plus one. Okay, तो यहाँ पे प्लस वन छूट गया था, प्लस वन और माइनस इलेवन अपॉन नाइन। इसके बाद इंटीग्रेशन में डी एक्स अपॉन, देखिए ये क्या बन चुका है, ये बन चुका है x plus one by three का होल स्क्वायर और वन ये हो जाएगा three plus two by nine plus two by nine.
Whole square nine
तो टू बाई नाइन को मैं लिख सकता हूँ under root two by three का होल स्क्वायर।
whole square
अब x plus one by three को आप टी मान लीजिए, x plus one by three को यदि आप टी मानेंगे तो डी टी इक्वल टू कितना बन जाएगा, डी एक्स। सो ये वाला पार्ट तो एज इट इज़ है तो इसको मैं नहीं लिखता हूँ, सीधे माइनस इलेवन अपॉन नाइन इसको आपने बना लिया है डी टी और ये बन चुका है टी का square plus root two by three का होल स्क्वायर। तो माइनस इलेवन अपॉन नाइन और इसका फॉर्मूला होता है one upon a tan inverse x upon a, तो one upon under root two by three, तो थ्री पलट के कहाँ जाएगा ऊपर, और टेन इनवर्स एक्स की जगह यहाँ पे टी बैठा है और अपॉन ए, अपॉन यानी upon two by root three, तो नीचे आएगा अंडर रूट टू और थ्री आ जाएगा ऊपर, ठीक है ना।
one upon ऊपर three
तो चलिए काट दीजिए इसको, यहाँ पे थ्री बार गया तो कितना आया minus eleven upon three root two और टेन इनवर्स टी की वैल्यू कितनी आपने मिली थी x plus one upon three, तो यदि टी की वैल्यू आप x plus one upon three put करेंगे तो टी थ्री से मल्टीप्लाई होकर कितना बचेगा एक्स प्लस, है ना, सॉरी थ्री एक्स बचेगा, है ना।
yes sir two
देखिए three into x plus one upon three, so three into x कितना हो गया थ्री एक्स प्लस वन, तो यहाँ पे आएगा थ्री एक्स प्लस वन और whole divide by root two.
yes sir root two
तो फाइनली आपका जो आंसर आएगा इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आएगा। अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके आप आंसर अपना निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो जो कॉम्बिनेशन यदि हम करते हैं, इसको लिखते हैं तो कितना बनेगा, I is equal to five by six log of, है ना, three x square plus two x plus one, है ना, minus eleven upon three root two tan inverse three x plus one upon root two.
yes sir
जो इसका टोटल आंसर आएगा वो ये आएगा। इन दोनों पार्ट को जोड़ दीजिए, ये वाला पार्ट और ये जो आया फाइव अपॉन सिक्स वाला और ये वाला पार्ट, इन दोनों को ऐड करके लिख दीजिए। बट यहाँ पे माइनस साइन का ख्याल रखिएगा क्योंकि माइनस चल रहा है इसलिए माइनस ही रहेगा। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या क्वेश्चन बोलिए,
x plus two upon
integration I is equal to x plus two upon
under root x square Minus one
under root X square minus one. देखिए साफ दिख रहा है कि एक्स स्क्वायर का जो डिफरेंशिएशन होता है वो कितना होता है, टू एक्स होता है। एक्स स्क्वायर का कितना होता है, to x होता है।
two x
तो टू एक्स तो बनाना हमारे कंट्रोल में है, तो इसको सिंपल बहुत ही आसानी से करिए, बांट लीजिए और टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए यहाँ पे टू, टू का आपने डिवाइड किया, तो टू का डिवाइड करने पर बोलिए कितना हो गया, two x plus four, okay, और ये कितना हो गया, एक्स स्क्वायर माइनस वन।
yes sir
अब इसमें एम एक्स लगाने की क्या ज़रूरत है, ये तो वैसे भी सिंगल क्वाड्रेटिक है। अब इसको बांट लीजिए, तो वन अपॉन टू बाहर, और ये टू एक्स के नीचे कितना आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस वन, और प्लस फोर के नीचे कितना आ जाएगा, सीधे सीधे one upon under root x square minus one. D N done.
yes sir
आप इसको one x square minus one का स्क्वायर लिख सकते हैं इधर सॉल्व करने के लिए। अब देखिए यदि इसको टी मानते हैं तो ये क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा। तो साफ दिख रहा है वन अपॉन टू इंटीग्रेशन ऊपर वाला जो पार्ट है, <clears throat> ऊपर वाला पार्ट है क्या बन जाएगा, d t, two x d x d t बन जाएगा, और ये हो जाएगा अंडर रूट T को तो, और प्लस फोर, ये इसका formula x square minus a square का रूट का फॉर्मूला बोलो कितना होता है, under root of x square minus a square.
D under root T T इसका होता है one upon two a log
Hmm, one upon two a, log पहले टर्म में ही आ जाएगा।
log
चलिए चेक करिए फॉर्मूला एक बार, देखिए क्या होता है, one upon x under root x square minus a square का फॉर्मूला।
under root s sir यही होगा one upon x log x plus under root के अंदर है
हाँ देखिए, पहले देखिए तो, हाँ
x square minus s log आएगा सर लॉग एक्स प्लस
फॉर्मूले में क्या लिखा है, प्लस है कि माइनस है?
सर ये तो प्लस का ही x square minus a square ये है सर।
हाँ डिनोमिनेटर में x square minus a square का,
लॉग मॉड के अंदर x plus under root yes sir
हाँ तो वन अपॉन टू यहाँ नहीं आता है, है ना, तो इन फॉर्मूले में कंफ्यूजन होता है, याद रखिए log x plus
log plus under root x square minus a square
x plus under root x square minus a square plus c, तो ये फॉर्मूला याद रखिए, इससे ही सॉल्व होगा ये।
a square plus
तो वन अपॉन टू ए वगैरह इसमें कुछ नहीं आता है, है ना।
yes sir
वन अपॉन टू किसमें आता है, जब one upon x square minus a square होता है, है ना।
जब रूट नहीं होता
नहीं रूट होता है मगर ये वन अपॉन अपॉन में होता है, ठीक है ना,
या सर जब अपॉन में हो और रूट ना हो तब
अपॉन में हो, अपॉन में हो और रूट ना हो।
ना हो।
और one upon x square minus a square का फॉर्मूला बताइए, चलिए देखिए one upon under root x square minus a square, इसका फॉर्मूला बताइए, देखिए जरा।
Square minus a square
ठीक है, तो लॉग से रिलेटेड ये दोनों फॉर्मूले हैं, पहले आप इनको अच्छे से याद कर लीजिए। One upon under root x square minus a square है ना, x square minus a square है।
yes sir
अगर रूट के अंदर एक्स स्क्वायर पॉजिटिव हो तो लॉग में खुलता है, मेरे को इस तरीके से याद रहता है, रूट के अंदर एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है, है ना, तो लॉग में खुलता है। तो ये कितना होता है, log of x plus x square minus a square और ये होता है x square minus a square का d x under root equal to x by two under root x square minus a square minus a square by two. अगर यही under root a square minus x square हो जाएगा तो यहाँ पे आता है plus a square by two sine inverse x upon a, और यहाँ पर कितना आ जाता है, सेम रहता है x by two under root a square minus x square, केवल ये टर्म बदल जाता है।
Plus sine sine inverse a. Yes sir. Square.
तो इसमें माइनस रहता है, इसको सपोर्ट करता है, ओके, और यहाँ पर प्लस रहता है, ठीक है।
Yes sir.
थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है इन फॉर्मूले में। चलिए, तो हमारा कौन सा फॉर्मूला लगेगा, हमारा फॉर्मूला लगेगा डी एक्स अपॉन, यानी वन अपॉन वाला लगेगा। तो one d x upon x square minus a square equal to log of x plus x square minus a square.
A square.
तो फोर तो बाहर है, ये हो जाएगा लॉग एक्स, एक्स की जगह तो एक्स ही है भाई साहब, है ना, plus under root x square minus one plus c. तो इसको सॉल्व कर लेंगे अब, Root T है, टी की पावर ऊपर माइनस वन बाई टू चला जाएगा, है ना, तो कर लेंगे इसको सॉल्व, हो गया।
Yes sir. One by two बचेगा। वन बाई टू से वन बाई
अब इसके बाद आंसर आ जाएगा, ठीक है, डन।
सर इसका केवल वन बाई टू आएगा जो नीचे इससे कट जाएगा।
चलिए कर ही देता हूँ मैं। देखिए ये वन बाई टू है, ऊपर जाकर के ये बन जाएगा टी की पावर कितना, वन बाई टू, और ये डी टी, ये तो plus four log of x plus under root x square minus one plus c, ये तो बना ही रहेगा। वन बाई टू, देखिए टी की power minus one by two plus one upon minus one by two plus कितना, one, तो ये तो हो गया हाफ, हाफ से ये पूरा हाफ क्या हो गया, cancel हो गया, ओके।
One cancel
और ये कितना बच गया, ओनली टी की power one by two, T की पावर वन बाई टू मतलब कितना, root t, that is equal to लिख सकता हूँ रूट, और टी आपने क्या माना था बताइए, एक्स प्लस वन, टी आपने क्या माना था, ओके, टी माना था आपने x square minus one, ठीक है ना।
root three root x square minus one
तो यहाँ पे टी की जगह वैल्यू पुट कर दीजिए एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो ये वाला जो पार्ट आ जाएगा x square minus one plus four log of x plus under root x square minus one plus c is the answer. देखिए एक यहाँ पे करेक्शन कीजिए, यहाँ पे जो वन अपॉन टू था आपका वो पूरे में मल्टीप्लाई था, ठीक है ना, वन अपॉन जो टू आपने मल्टीप्लाई किया था वो पूरे मल्टीप्लाई किया था, तो यहाँ पे भी जब खुलेगा तो वन अपॉन टू इसको भी देगा, सो टू से फोर कैंसिल आ जाएगा, तो यहाँ पे कितना आएगा टू। तो ध्यान रखिएगा कॉमन वाली चीज़ों को जब आप बाहर कुछ चीज़ लेते हैं तो ब्रैकेट जब आप तोड़ेंगे तो प्रॉपर आप ब्रैकेट्स का इस्तेमाल कीजिए, है ना, ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती, तब फुल मार्क्स आपको मिलेंगे।
दोनों में जाए।